भागलपूर जिले में गंगा और कोसी नदी में आई बाल के कारण जिले में करीब 55,000 से अधिक हैक्टेर में लगी फसल को नुक्सान हुआ है इससे करीब 400 कड़ो रुपईये का किसानों को नुक्सान होने का अनुमान है जिले में खरी फसल धान, मक्का, केला, मिर्च, सबजी को सबसे ज़्यादा नुक्सान हुआ है भागलपूर क्रिशी विभाग ने जिले के 14 परखंड में फशल छती की प्रारंभिक रिपोर्ट विभाग को भेजी है अन्तिम रिपोर्ट महिने के अन्त तक भेजा जाएगा भेजे गए रिपोर्ट के अनुसार भागलपूर क्रिशी विभाग ने मुख्याले से किसानों के लिए 79,33,000 रुपईया की मांकी है जिले में दो परखंड भीपूर और जगदिसपूर को बाल के कारण कोई नुक्सान नहीं हुआ है जबकि सुल्तान गंज और सब और परखंड में सत परतिशत नुक्सान हुआ है 21 में जो बार आई है भागलपूर जिले में 2016 का भी रेकर्ड तोर चुकी है और 2016 में जितना नुक्सान हुआ था फसलों का उससे जदा नुक्सान हुआ है जिले में और अपने यहां मुखित धान, मक्का, केला, पपीता, मिर्च, सबजी इनी फसलों में नुक्सान जगा हुआ है हमलों का कुल 1,20,000 हेक्टेर के करीब में बुआ हुआ हुआ था सबजी, पलस, धान, मक्का जो अभी खड़ी हुआ हुआ है उसमें से 55,000 हेक्टेर में बारका पानी भुषा था और 51,830 हेक्टेर में बारका 33% से शती फ्रित्विजित किया गया विन प्रकंड़ों से प्रात रिपोर्ट के आधार पर और उसमें से जो हम लोग आपदा का नॉर्म्स के मुताबिक जो नॉर्म्स है कि 68,000 रुपया पती हेक्टेर असिंचित खेतों के लिए तेरह हजार प्राश्वार रुपया सिंचित खेतों के लिए और 18,000 रुपया साथवत्वाद फसल के लिए जैसे आम है पपिता है कियला है इस सब फसल है गन्ना है जब साथवत्वाद फसल में आता है तो यह सब फसल में आपको 18,000 रुपया पती हेक्टेर तो जो रासिक कि मान अनलोगों ने किया राज सरकार से वो 69 करोड से जाजा विप्यों की है जिले में 400-500 करोड का शिक्ति हो गया किसा तो उसकी भड़पाई को खाय संभव नहीं है लेकिन राज सरकार जो कर सकती है उसके लिए रिपोर्ट मंगा जा रहा है उनों रिपोर्ट जिलाप जिकारी महदय के अस्तर से भेज भी चुके हैं और जिलापदादिकारी महदय का इसमें स्वेश मिदेश है कि जो बास्तम में जिन किसानों का भस्तरों का शती हुआ है उसको निसीत्रूप से क्रिशिय इनकुट अंदान का राशी मिले आगलपूर से इक भी भारत जिले संधित को मार्द पू